हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी का हमारे चैनल SWADIST KHANPAN में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं यहाँ अपने रसोई में बना रही हूँ chana dal tadka, वो भी, वो भी बंगाली तरीके से, बिना रात भर भिगोए। तो अगर आप भी ना दाल भिगोना भूल जाए या पहले से कुछ प्लानिंग ना हो, अचानक तड़का बनाने का मन हो, तो इस तरह से बनाएँ झटपट से chana dal tadka बंगाली तरीके से। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक कुकर में एक कटोरी चना दाल को धोकर ले ली हूँ और दो कटोरी पानी ले ली हूँ और उसमें थोड़ा सा हल्दी डालकर इसको पकने के लिए रख दे रही हूँ। तो इसमें ना एक सीटी फुल में और तीन सीटी सीम में लगाकर उसको उतार कर रख दी थी। और उसी चूल्हे में मैं कढ़ाई चढ़ाई, उसमें थोड़ा सा सरसों तेल देकर उसमें बादाम भून ले रही हूँ। ये लाल वाला चिनिया बादाम है, इसको सुनहरा होने तक भून ले रही हूँ। और भूनने के बाद उसको एक कटोरी में निकाल ली और उसी कढ़ाई में मैं डाल दी थोड़ा सा और सरसों तेल, एक चम्मच खड़ा जीरा और दो सूखी लाल मिर्च। देने के बाद इसको थोड़ा सा भून ले रही हूँ। जब जब भून जाए तब इसमें मैं डाल दी कटी हुई प्याज। यहाँ पर मैं दो मीडियम साइज़ का प्याज ली हूँ और प्याज डालकर भी इसको लाल होने तक भून ले रही हूँ, इस तरह से चलाते हुए। तो देखिए यहाँ प्याज हमारा लगभग लाल हो चुका है। और यहाँ पर मैं जो मिर्ची थी ना, दो सूखी लाल मिर्च, उसको मैं निकाल ली हूँ, उसको बाद में डालूँगी, नहीं तो वो फट के टूट जाएगा। तो यहाँ पर देखिए प्याज लाल हो गया, उसमें मैं इसमें डाल दी हूँ दो टमाटर काट कर और नमक स्वाद अनुसार डाल दी। डालकर इसको अच्छी तरह से चला ले रही हूँ। नमक डालने से ना हमारा जो टमाटर प्याज है वो गल जाएगा। और देखिए यहाँ पर लगभग गल चुका है, तो थोड़ा सा चला ले रही हूँ। चलाने के बाद यहाँ पर डाल दे रही हूँ तीन चार हरी मिर्च, एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट और डालकर इसको भी अच्छी तरह से मिला ले रही हूँ, ताकि हमारा लहसुन का जो गंध रहे वो ना पता चले। और जब भून गया ना अदरक लहसुन का पेस्ट, तो यहाँ पर डाल दी हल्दी थोड़ी सी और दो चम्मच धनिया पाउडर और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च है फ्रेंड्स, इससे ना कलर आता है अच्छा सा। अगर आप चाहते हैं कि इसे अवॉइड करना चाहते हैं तो इसे अवॉइड कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, ये सिर्फ कलर के लिए है। और सारी चीज़ को डालकर मैं मसाले को भून ली। तो यहाँ देखिए मसाला हमारा भून चुका है और ये दाल जो बॉयल करके रखी थी वो इसमें डाल दे रही हूँ और डालकर मसाले के साथ अच्छी तरह से मिला ले रही हूँ, इस तरह से चलाते हुए।
तो देखिए दाल हमारा लगभग बन गया है। और देखिए यहाँ पर दाल जो बॉईल की थी ना तो वो मतलब पक गया है लेकिन गला नहीं है। तो तड़के की दाल को ऐसे ही पकाना चाहिए कि वो पूरी तरह से पक जाए पर वो गले नहीं। तो यह देखिए मिला दिए और दाल को थोड़ी देर उबलने दिए और बीच बीच में इस तरह से चला ले रहे हैं। अब यहाँ डाल दे रही हूँ एक तिहाई चम्मच गरम मसाला और मसाला डालने के बाद यहाँ पर डाल दे रही हूँ थोड़ी सी चीनी। तो चीनी ना बंगाली रेसिपी की स्पेशलिटी है, क्योंकि बंगाली जो होता है ना खाना, उसमें हल्की सी मिठास ज़रूर रहती है। और यहाँ पर जो चिनिया बादाम फ्राई करके रखी थी ना, उसको छिलके उतार दी और उसको भी इसमें डालकर मिला ले रही हूँ और थोड़ी देर उबलने दी। उबलने के बाद यहाँ पर डाल दे रही हूँ दो चम्मच घी और घी डालकर उसको भी अच्छी तरह से मिला ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, बंगाली रेसिपी में ना आपको खड़ा सूखा मिर्च, घी और चीनी ज़रूर से मिलेगा। तो देखिए यहाँ हमारा दाल बनकर बिल्कुल तैयार है और उसको एक बाउल में मैं सर्व कर ली। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का रेसिपी। I hope आपको आज का रेसिपी पसंद आया हो। पसंद आया तो like, share और कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.